नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ट्विटर पर ट्रेंड करता रहा साठ चालीस नाई चलता। Jharkhand के युवाओं ने नियोजन नीति के विरोध में ट्विटर पर डिजिटल महाअभियान चलाया। इस दौरान वे सुबह दस बजे से लेकर देर शाम तक साठ चालीस नाई चलतो ट्रेंड कराते रहे। करीब तीन लाख चालीस हजार ट्वीट इस हैशटैग के साथ किया गया। मूलवासी छात्रों का कहना है कि Jharkhand में यह नीति नहीं चलेगी। चालीस फीसदी सीटें बाहरी के लिए क्यों, जब हमें किसी राज्य में ऐसी सुविधा नहीं मिलती। वहीं वे स्थानीय आरक्षित सीटों में भी गैर खतियानी का मिश्रण और क्षेत्रीय रिवाज के बैरियर को ध्वस्त करने का विरोध कर रहे हैं। छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो और मनोज यादव ने कहा है कि यह अभियान वर्तमान सरकार के कथित रिकॉर्डेड ऑडियो सर्वे को ओपन पब्लिक प्लेटफॉर्म में पर्दाफाश एवं प्रतिकार है। बता दें कि राज्य सरकार ने नियोजन नीति को लेकर एक रिकॉर्डेड ऑडियो कॉल सर्वे किया, जिसमें 2016 से पूर्व के नियोजन नीति पर सहमति में तथाकथित रूप से राज्य के तिहत्तर प्रतिशत युवाओं ने अपनी सहमति की बात कही है। Ranchi सहित राज्य के 24 में से 20 जिलों में वज्रपात तथा तेज हवा के साथ ओलावृष्टि का येलो अलर्ट मौसम केंद्र Ranchi ने जारी किया है। अपने तत्कालीन मौसम चेतावनी में मौसम केंद्र ने अगले एक से तीन घंटे के अंदर मेघ गर्जन, तेज हवा 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा के साथ साथ वज्रपात का येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही ओलावृष्टि की भी चेतावनी दी है। इस दौरान लोगों को सावधानी बरतने की आवश्यकता है। बता दें, गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, Ranchi, रामगढ़, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, बोकारो, सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम, धनबाद, देवघर, जामताड़ा, dumka, पाकुड़, साहेबगंज और गोड्डा जिले के लिए मौसम केंद्र Ranchi ने अलर्ट जारी किया है। वहीं गुमला, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम जिले के लिए कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है। Jharkhand की साढ़े छः लाख से अधिक किशोरियों को मिल रहा सावित्रीबाई फुले किशोरी का लाभ। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन राज्य के बेटियों के चेहरे पर मुस्कान लाने के उद्देश्य से सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना की शुरुआत की है। इसके तहत राज्य सरकार उन्नीस साल पूरे होने तक छात्राओं को कुल चालीस हजार रुपये देगी। सरकार ने राज्य की नौ लाख छात्राओं को सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत आर्थिक लाभ देने का लक्ष्य निर्धारित किया है। वर्तमान में छः लाख इक्यावन हजार से अधिक किशोरियों को इस योजना से जोड़ा गया है। बता दें, देश की पहली महिला शिक्षिका महान समाज सेविका सावित्रीबाई फुले के नाम से शुरू हुई सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ राज्य की किशोरियों को दिया जा रहा है। राज्य सरकार ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए बजट में 300 करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। इसका उद्देश्य राज्य से बाल विवाह जैसी कुप्रथा को खत्म करते हुए महिला सशक्तिकरण और शिक्षा को बढ़ावा देना है।
गढ़वा के 107 हाई प्लस टू स्कूलों में नहीं है डीडीओ। गढ़वा जिले के उच्च विद्यालय, मध्य विद्यालय एवं प्राथमिक विद्यालयों में निकासी एवं व्ययन पदाधिकारी डीडीओ के नहीं रहने से शिक्षकों के वेतन निकासी एवं अवकाश लेने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सबसे ज़्यादा परेशानी हाई स्कूल और प्लस टू के शिक्षकों एवं शिक्षकेतर कर्मचारियों को झेलनी पड़ रही है। बता दें, हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक ही निकासी एवं व्ययन पदाधिकारी होते हैं, लेकिन अभी जिले के एक भी हाई स्कूल या प्लस टू विद्यालय में प्रधानाध्यापक नहीं है। सभी स्कूल प्रभारी प्रधानाध्यापक की बदौलत संचालित की जा रही है। सिमडेगा में मजिस्ट्रेट पर जानलेवा हमला। सिमडेगा जिला अंतर्गत मुफस्सिल थाना के कोचेनडेंगा गांव में ग्रामीणों ने कार्यपालक दंडाधिकारी पंकज कुमार भगत पर जानलेवा हमला कर घायल कर दिया है। दंडाधिकारी ने लाठी, डंडा, तलवार और चाकू से हमला करने का आरोप मुखिया शिशिर टोपनो समेत अन्य पर लगाया। वहीं मुखिया ने अपने ऊपर लगे आरोपों को सिरे से खारिज करते हुए दंडाधिकारी के खुद से गिरकर चोट लगने की बात कही है। इधर घायल दंडाधिकारी श्री भगत का सदर अस्पताल में इलाज कराया गया है। हिस्ट्री ऑफ संथाल किताब का राज्यपाल ने किया विमोचन। संथाल के इतिहास को टटोलती पुस्तक हिस्ट्री ऑफ संथाल परगना का विमोचन राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने किया है। अवकाश प्राप्त आईएएस सुनील कुमार सिंह द्वारा लिखित इस पुस्तक को शुक्रवार को राजभवन में राज्यपाल के हाथों लोकार्पित किया गया। बता दें, इस मौके पर राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पुस्तक के लेखक सुनील कुमार सिंह को बधाई देते हुए कहा है कि इसके माध्यम से लोग संथाल के इतिहास के बारे में जानेंगे। इस पुस्तक में संथाल परगना के प्राचीन काल से लेकर स्वाधीनता आंदोलन के समय तक के इतिहास का वर्णन किया गया है। रिम्स में शासी परिषद की बैठक हंगामे के बाद स्थगित। रिम्स के निदेशक कार्यालय में शासी परिषद की बैठक शुक्रवार को हुई। बैठक में शासी परिषद के अध्यक्ष स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह, सांसद संजय सेठ, स्थानीय विधायक समरी लाल, रिम्स के निदेशक कामेश्वर प्रसाद, अधीक्षक हिरेन बेरुआ सहित सभी अधिकारी मौजूद रहे। बता दें, शासी परिषद की पचपनवीं बैठक में रिम्स के कर्मचारियों के लिए old pension scheme, hospital patient care allowance को लेकर चर्चा होनी थी, लेकिन हंगामे की वजह से इन पर चर्चा नहीं हो सकी। सीएम के सचिव विनय कुमार बने सूचना जनसंपर्क विभाग के सचिव। Jharkhand सरकार के तीन आईएएस अधिकारियों को बड़ी जिम्मेदारी दी गई है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार और राजभाषा विभाग के द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार ग्रामीण कार्य विभाग के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह को अगले आदेश तक अपने कार्यों के साथ प्रधान सचिव मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग के भी अतिरिक्त प्रभार दिए गए। वहीं अजय कुमार सिंह ग्रामीण कार्य विभाग के साथ साथ अतिरिक्त प्रभार में वित्त विभाग के भी प्रधान सचिव के रूप में हैं। इसी तरह से कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के प्रधान सचिव वंदना डाडेल को प्रधान सचिव गृह कार्य एवं आपदा प्रबंधन विभाग की जिम्मेदारी दी गई है।
Ranchi में बर्ड फ्लू इन्फेक्टेड एरिया में मुर्गियों को मारने का अभियान जारी। राजधानी Ranchi में केंद्रीय मंत्री और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा के आवास में पाली जा रही मुर्गियों में बर्ड फ्लू की पुष्टि के बाद से एक किलोमीटर की परिधि में अब तक छियानवे मुर्गियों को मारकर उसे नियमानुसार डेढ़ मीटर गहरे गड्ढे में डिस्पोज कर दिया गया है। वहीं अब तक तिरपन सौ बीस अंडों को नष्ट किया गया है। Ranchi जिला प्रशासन, Ranchi नगर निगम और जिला पशुपालन विभाग संयुक्त रूप से अभियान चलाकर ओल्ड जेल चौक से एक किलोमीटर के रेडियस में पिछले तीन दिनों से अभियान चला रहा है। शुक्रवार को फिरायालाल चौक और ओल्ड जेल रोड चौक के बीच में अंडे विक्रेताओं के यहाँ से अड़तालीस सौ बयासी अंडे को नष्ट कर दिया गया। बता दें, बर्ड फ्लू के फैलाव को रोकने के लिए भारत सरकार के गाइडलाइन के अनुसार प्लान ऑफ एक्शन Ranchi में धरातल पर हुआ है या नहीं, इसकी जांच करने के लिए शुक्रवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय तथा कृषि एवं पशुपालन मंत्रालय भारत सरकार के अधिकारियों ने Ranchi का दौरा किया है। एक्शन में दिखे मंत्री बन्ना गुप्ता। रिम्स शासी परिषद की बैठक शुक्रवार को आपसी विवाद और हंगामे की वजह से कुछ देर बाद ही स्थगित हो गई है। बैठक में जन सुविधाओं का जिक्र नहीं होने के कारण शासी परिषद की बैठक में मौजूद सांसद और विधायक ने बैठक का विरोध किया। इस दौरान विधायक समरी लाल और सांसद संजय सेठ में जन सुविधाओं को लेकर कई सवाल भी उठाए। वहीं स्वास्थ्य मंत्री ने ट्रामा सेंटर में अव्यवस्था को देखते हुए सीएमओ को सस्पेंड कर दिया है। बता दें, जन सुविधाओं को लेकर सदस्यों ने रिम्स के निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद पर भी सवाल उठाए हैं। बिजली संबंधित परेशानी का समाधान के लिए ऊर्जा मेला। उपभोक्ताओं की समस्या दूर करने के लिए Jharkhand ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड की ओर से शनिवार को ऊर्जा मेला का आयोजन किया जाएगा। यह मेला Ranchi सहित राज्य के विभिन्न जिलों में लगाए जाएंगे। बता दें, राजधानी Ranchi प्रक्षेत्र की ऊर्जा मेला Ranchi, खूंटी, गुमला, लोहरदगा और सिमडेगा के तेईस स्थानों पर आयोजित किया जाएगा। राजधानी Ranchi में सत्रह स्थानों पर उपभोक्ता अपनी समस्या को लेकर इस ऊर्जा मेला में शिकायत दर्ज करा सकते हैं। इस संबंध में Ranchi प्रक्षेत्र के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने बताया है कि ऊर्जा मेला में घरेलू या व्यावसायिक उपभोक्ता अपनी समस्या का समाधान कराने के लिए आ सकते हैं। स्मार्ट मीटर लगवाने के नाम पर ठगी की कोशिश। Jharkhand में बिजली कनेक्शन काटने के नाम पर पूर्व में साइबर अपराधियों ने जमकर ठगी की वारदातों को अंजाम दिया था। साइबर टीम के एक्टिव होने के बाद ऐसे मामले पर कुछ हद तक काबू पाया गया, लेकिन अब स्मार्ट मीटर के नाम पर साइबर अपराधी ठगी की वारदातों का अंजाम देने में लगे हैं। स्मार्ट मीटर के नाम पर साइबर ठगी के कुछ मामले थाने में रिपोर्ट भी किए गए हैं। बता दें, सबसे राहत की बात यह है कि स्मार्ट मीटर को लेकर अभी तक इक्का दुक्का मामले ही सामने आए हैं, जिनमें साइबर अपराधियों के द्वारा ठगी के वारदात को अंजाम देने की कोशिश की गई है।
रामगढ़ में हार के बाद कांग्रेस में बढ़ा अंतर्कलह। राज्य में सत्ता में रहते हुए रामगढ़ विधानसभा सीट गंवा देने के बाद कांग्रेस पार्टी के अंदर असंतोष की आवाज़ तेज हो गई है। पहले से ही वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर के खिलाफ मोर्चा खोले नेताओं को जहां एक बार फिर अपनी आवाज़ बुलंद करने का मौका मिल गया, तो अन्य नेताओं के तेवर भी तल्ख हुए हैं। Jharkhand कांग्रेस अनुशासन समिति के सदस्य और वरिष्ठ नेता शमशेर आलम ने भी रामगढ़ की हार की वजह चुनावी मिसमैनेजमेंट को करारा दिया है। पार्टी के पूर्व प्रदेश सचिव जगदीश साहू ने भी रामगढ़ उपचुनाव में कांग्रेस को मिली करारी शिकस्त को लेकर तत्काल समीक्षा बैठक बुलाने की मांग की है। Jharkhand में भी फूटेगा शराब घोटाले का भंडा, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand में शराब कारोबार व राज्य की नियोजन नीति को लेकर युवाओं के आंदोलन पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि ऐसा लगता है कि अब Jharkhand के छत्तीसगढ़ी शराब घोटाले का भी भंडा जल्द ही फूटने वाला है। दिल्ली की मनीष सिसोदिया की हालात देखकर हमारे मंत्री जगरनाथ महतो की अंतरात्मा जग गई है। छत्तीसगढ़ी कंसल्टेंट की छुट्टी कर दी गई है और 700 करोड़ रुपए का चूना लग चुके इस शराब पॉलिसी की समीक्षा का आदेश मंत्री ने दे दिया है। रांची डीसी ने नगड़ी प्रखंड क्षेत्र में पीडीएस दुकानों का किया निरीक्षण। डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने शुक्रवार को नगड़ी प्रखंड क्षेत्र में विभिन्न जन वितरण प्रणाली दुकानों का औचक निरीक्षण किया। एडचोरो पंचायत के पाँच पीडीएस दुकानों का निरीक्षण करते हुए उपायुक्त ने दुकानदारों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। औचक निरीक्षण के दौरान डीसी ने पीडीएस दुकानों में खाद्यान्न उठाव एवं वितरण, स्टॉक पंजी, ई पॉस मशीन, रजिस्टर मेंटेनेंस आदि की जानकारी ली। उन्होंने सभी राशन डीलरों को ससमय और सही मात्रा में खाद्यान्न वितरण एवं ऑनलाइन एंट्री सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं। बर्ड फ्लू इन्फेक्टेड जोन में तीन माह तक पोल्ट्री बिक्री पर रोक। इंसानों में बर्ड फ्लू के संक्रमण रोकने को लेकर स्वास्थ्य मंत्रालय भारत सरकार की ओर से तीन सदस्यीय दल Ranchi में तैनात किया गया है। इससे पहले केंद्र सरकार की ओर से पशुपालन मंत्रालय के assistant commissioner doctor A Mishra को Ranchi भेजा जा चुका है। बता दें, डॉक्टर मिश्रा ने गुरुवार व शुक्रवार को एपिक सेंटर व उसके एक किलोमीटर के दायरे का गहन निरीक्षण किया। डॉक्टर मिश्रा ने जिला प्रशासन व पशुपालन विभाग को स्पष्ट हिदायत दी है कि प्रोटोकॉल के तहत अगले तीन माह तक इन्फेक्टेड जोन में पोल्ट्री व पोल्ट्री उत्पाद की खरीद बिक्री नहीं होगी। अग्निवीरों को बीएसएफ की भर्ती में 10 प्रतिशत आरक्षण। केंद्र सरकार ने अग्निवीरों को लेकर बड़ी घोषणा कर दी है। बीएसएफ की भर्तियों में पूर्व अग्निवीरों को 10 फीसदी आरक्षण मिलेगा। इसी के साथ ऊपरी आयु सीमा मापदंडों में भी पाँच वर्ष तक की छूट की घोषणा की गई है। हालाँकि आयु सीमा में छूट बैच पर निर्भर करेगी। केंद्र ने भर्ती नियम 2015 में संशोधन कर अब बीएसएफ जनरल ड्यूटी कैडर नियम 2023 बनाने की घोषणा की, जो 9 मार्च से प्रभावी हो गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से जारी अधिसूचना में घोषणा की गई है कि अग्निवीर भर्ती के पहले बैच से पास आउट होने वाले 25 फीसदी उम्मीदवारों को सीधे सेना में अस्थायी नौकरी दी जाएगी, जबकि शेष 75 फीसदी अग्निवीर उम्मीदवारों को सेना की विभिन्न यूनिटों, पुलिस भर्ती, केंद्रीय सशस्त्र बलों आदि की नियुक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी। जैक बोर्ड आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं का शेड्यूल जारी। Jharkhand एकेडमी काउंसिल ने आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया है। ग्यारह और बारह अप्रैल को नौवीं, वहीं तेरह अप्रैल को आठवीं और सत्रह से उन्नीस अप्रैल तक ग्यारहवीं की परीक्षा होगी। परीक्षा ओएमआर सीट पर होगी। वहीं नौवीं और ग्यारहवीं के हर विषय में चालीस चालीस अंक के ऑब्जेक्टिव आधारित परीक्षा होगी, जबकि दस दस अंक आंतरिक मूल्यांकन के दिए जाएंगे। वहीं आठवीं में प्रत्येक विषय में पचास पचास अंक की ऑब्जेक्टिव परीक्षा होगी और सौ अंक आंतरिक मूल्यांकन के लिए दिए जाएंगे। गिरिडीह के बगोदर में बनेगा नेचर पार्क। गिरिडीह जिला अंतर्गत बगोदर के हरिहर धाम मंदिर का सौंदर्यीकरण किए जाने के उद्देश्य से परिसर में नेचर पार्क का निर्माण किया जाएगा। इसका विधिवत शिलान्यास बगोदर विधायक विनोद कुमार सिन्हा द्वारा शुक्रवार को किया गया। पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विकास विभाग Jharkhand सरकार के मद से सौंदर्यीकरण एवं नेचर पार्क बनेगी। बता दें 20 लाख की लागत से यह बनेगी। Jharkhand में मैट्रिक इंटर की परीक्षा तारीख बदली। Jharkhand में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा मंगलवार 14 मार्च 2023 से शुरू हो रही है। हालांकि 24 मार्च को होने वाली परीक्षा की तारीख में बदलाव हुआ है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने 24 मार्च को होने वाली मैट्रिक की परीक्षा 25 मार्च को कर दी है। वहीं इंटर की परीक्षा 5 अप्रैल को होगी। बता दें राज्य में 24 मार्च को सरहुल का जुलूस निकाला जाएगा। इस कारण जैक ने परीक्षा की तारीख में बदलाव किया है। धन्यवाद।